अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं आपका दोस्त शेख शफाक और स्वागत है आपको अपनी यूट्यूब चैनल JKJobAlerts में फिर नए एक अपडेट के साथ। चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे प्रेस करना ताकि जे एंड के का कोई भी अपडेट आप मिस नहीं कर पाओगे।
नहीं कर पाएंगे।
सो गाइस, तो JKSSB की तरफ से एक नोटिफिकेशन आई है जिसमें उन्होंने मेंशन करके रखा है कि 580 वैकेंसीज को फिलअप किया जाएगा। JKSSB की तरफ से एक और नोटिफिकेशन आई थी उससे पहले जिसमें उन्होंने मेंशन करके रखा था कि 1700 वैकेंसीज को फिलअप किया जाएगा। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो आपको आई बटन पे वो वीडियो मिलेगा, इसमें आपको पूरी जानकारी मिलेगी, वो वीडियो आप ज़रूर देखना। सो, इन 580 वैकेंसीज के लिए प्रोसीजर क्या रहेगा, एलिजिबिलिटी क्या रहेगी, कौन से डिपार्टमेंट पे कितने पोस्ट्स है, वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए आज के वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर हम यहाँ पे टॉप पे देखेंगे तो उन्होंने यहाँ पे मेंशन करके रखा है कि जो ये वैकेंसी आई है इनको डिस्ट्रिक्ट कैडर, डिविजनल कैडर और यूटी कैडर के हिसाब से फिलअप किया जाएगा। इसके बाद अगर हम डिपार्टमेंट की बात करेंगे तो यहाँ पे उन्होंने मेंशन करके रखा है साइंस एंड टेक्नोलॉजी में 11 पोस्ट्स आउट हुए हैं, A R I and training में 35 posts, law justice and paramilitary affairs 44 posts, public work R and B department 490 posts और जो टोटल पोस्ट आई है 580 पोस्ट्स टोटल है जो उनने आउट किए हैं। उसके बाद अगर हम रजिस्ट्रेशन की बात करेंगे कि कब से आप अपनी रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं इन पोस्ट्स के लिए, तो उन्होंने यहाँ पे मेंशन करके रखा है कि 31 दिसंबर 2020 यानी कि 31 दिसंबर 2020 से आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। जिस पोस्ट के लिए आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो इसके लिए आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। उसके इसका जो लास्ट डेट रहेगा वो रहेगा 20 जनवरी 2021। 20 जनवरी 2021 से पहले पहले आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे 580 वैकेंसीज है, वो मैंने आपको पहले ही बताया। उसके बाद यहाँ पे अगर हम बात करेंगे डोमिसाइल, यानी कि जो भी कैंडिडेट जे एंड के का डोमिसाइल होगा वो ही एलिजिबल है और वो ही सिर्फ अप्लाई कर सकता है। उसके बाद अगर हम यहाँ पे एज की बात करेंगे, जो इसका मैक्सिमम एज लिमिट और मिनिमम एज लिमिट वो क्या रहेगा वो हम यहाँ पे बात करेंगे। मिनिमम एज लिमिट वो 18 इयर्स रहेगा हर किसी कैटेगरी के लिए और जो मैक्सिमम एज लिमिट रहेगा वो मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले ओ एम, इसका जो मैक्सिमम एज लिमिट रहेगा वो रहेगा 40 इयर्स। उसके बाद एस सी 43 इयर्स, उसके बाद एस टी के लिए 43 इयर्स, आर बी ए के लिए 43 इयर्स, A L C I B के लिए 43 years, E W S 43, P S P 43, O S C के लिए 43, फिजिकली चैलेंज्ड पर्सन अगर कोई होगा तो इसके लिए 44 ईयर्स, एक्स सर्विसमैन के लिए 48 ईयर्स। उसके बाद गवर्नमेंट सर्विस, अगर कोई कंट्रैक्चुअल है, ऑलरेडी गवर्नमेंट सर्विस कर रहा है तो इसके लिए मैक्सिमम एज लिमिट जो रहेगा वो रहेगा 40 ईयर्स। तो ये था मैक्सिमम और मिनिमम एज लिमिट। उसके बाद अगर देखा जाए एजुकेशन क्वालिफिकेशन, वो हम एंड में डिस्कस करेंगे कि कौन से पोस्ट के लिए क्या एजुकेशन क्वालिफिकेशन रहेगी, वो हम एंड में डिस्कस करेंगे। गाइस वीडियो को आगे करने से पहले आज का क्वेश्चन ध्यान से सुन लेना। Which is the biggest animal in the world? अगर आपको इसका आंसर मालूम है तो कमेंट में टाइप करके जाना। उसके बाद एप्लीकेशन फ़ीस आपका कितना रहेगा, वो रहेगा थ्री फिफ्टी, वो आपको पे करना पड़ेगा। एप्लीकेशन फ़ीस आप online net banking, credit card और डेबिट कार्ड थ्रू इसको आप पे कर सकते हैं। उसके बाद अगर हम बात करेंगे कि आप कैसे अप्लाई कर सकते हैं, तो इसके लिए उन्होंने एक लिंक दे के रखी है, एक साइट दे के रखी है जिसके थ्रू आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। आपको S S B J K dot O R G dot in type करना है, इसको सर्च करना है और वहाँ पे एक साइट ओपन हो जाएगी, वहाँ पे ही आपको अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना होगा। यहाँ पे उन्होंने पूरा प्रोसीजर दे के रखा है, आप यहाँ पे देख सकते हैं। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक प्रोवाइड करूँगा नोटिफिकेशन की, वहाँ पे आप इसको डाउनलोड कर सकते हो, उसको रीड कर सकते हैं यहाँ पे, फिर आप आसानी से अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर सकते हैं। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम हुई तो आप कमेंट में बताना, मैं और एक वीडियो आपके लिए प्रोवाइड करूँगा, आपको कैसे अप्लाई करना है वो हम वहाँ पे अच्छे से डिस्कस करेंगे दूसरे वीडियो में। उसके बाद अगर हम एंड में जाएंगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पे आपको अच्छे से देखने को मिलेगा कि कौन से डिपार्टमेंट में कितने पोस्ट्स है, एलिजिबिलिटी क्या रहेगी, कौन सी कैटेगरी कितने पोस्ट है, वो सब आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। सबसे पहले अगर आप यहाँ पे देख सकते हैं कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी में आपको कौन सा पोस्ट है, ड्राइवर पोस्ट, इसके लिए ओपन मेरिट के लिए टू पोस्ट्स, एससी के लिए वन पोस्ट, एसटी के लिए zero, O S C zero, A L C I B zero, R B A one, P S P zero post, E W S zero. Total जो पोस्ट है वो है फोर। इसकी जो क्वालिफिकेशन है वो रहेगी मैट्रिकुलेशन, और उसके साथ साथ आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस होनी चाहिए, पी एस वी या फिर एच जी वी जो भी आपके पास होगी। अगर आपने टेंथ पास किया और आपके पास इनमें से कोई भी लाइसेंस है तो आप इसके लिए एलिजिबल है। इसका जो सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या रहेगा वो भी उन्होंने यहाँ पे मेंशन करके रखा है, आप इसको देख सकते हैं। ऐसे ही आप किसी भी पोस्ट के लिए, जिस पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे अच्छे से देख सकते हैं। हर कोई पोस्ट यहाँ पे आपको मिलेगा। इसका जो पे स्केल आप यहाँ पे देख सकते हैं कि पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट में कौन सा पोस्ट है, ड्राफ्ट्समैन पोस्ट आया है। इसकी जो सैलरी क्या रहेगी, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड फाइव हंड्रेड से लेकर एट्टी वन थाउजेंड वन हंड्रेड, ये इसका पे स्केल रहेगा। इसके लिए थर्टी फोर टोटल वैकेंसीज है और इसके लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, आपके पास टू ईयर का ड्राफ्ट्समैन कोर्स होना चाहिए या आपके पास सिविल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा होना चाहिए। तो इसके लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, इसका जो सिलेक्शन प्रोसीजर है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। जो आपका रिटन टेस्ट होगा इसके मेरिट के बेस आपकी सिलेक्शन हो जाएगी। ऐसे ही जिस पोस्ट के लिए आप देखना चाहते हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। अगर आप ऐसी अपडेट्स के साथ टच में रहना चाहते हैं तो इसके लिए आप ये चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन पे भी प्रेस करना ताकि आपको हर किसी अपडेट की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। सो ये था आपके लिए आज का वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो बहुत ही पसंद आया होगा। पसंद आए तो लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब करना। अब हमारी मुलाकात किसी और वीडियो में होगी, तब तक के लिए टेक केयर, बाय, अल्लाह हाफिज़।